हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर हमारे सीलिंग पंखा के बॉडी में बैरिंग लूज लगता है तो इसे हमें घर पर ही कैसे ठीक करना है। देखिए दोस्तों, अगर हम यहाँ पर बैरिंग लगाते हैं तो बैरिंग जो है यहाँ पर लूज बैठता है, जबकि यहाँ पर बैरिंग टाइट बैठना चाहिए, लूज बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। बैरिंग यहाँ पर अगर लूज रहेगा तो हमारा सीलिंग पंखा खट खट खचर खचर की आवाज़ करने लगेगा। दोस्तों, यहाँ पर बैरिंग लूज रहने का एक और कारण भी हो सकता है, हमारा सीलिंग पंखा जाम भी हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको देसी जुगाड़ से बैरिंग घाट को ठीक करना सिखाऊंगा। इसमें आपका एक रुपया भी खर्च नहीं होगा दोस्तों, और यह बैरिंग घाट जो है ठीक हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इस घाट में इसके बैरिंग को लगाकर आपको दिखा देता हूँ। ये 6201 नंबर का बैरिंग है दोस्तों, जो कि सभी सीलिंग पंखा के नीचे वाले बॉडी में लगता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर बैरिंग जो है बिल्कुल लूज है, उंगली फंसाकर खींचने से यह बैरिंग बाहर निकल जा रहा है। चलिए मैं आपको एक बार और इसे उंगली में फंसाकर खींचकर दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर बैरिंग जो है बिल्कुल लूज बैठ रहा है, जबकि हमें बैरिंग को यहाँ पर टाइट बिठाना है, लूज बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो अब चलिए दोस्तों, इसे ठीक करने का मैं आपको देसी जुगाड़ बताता हूँ कि कैसे हम बिना एक रुपया खर्च किए इस बैरिंग के घाट को टाइट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इसे लेथ इंजीनियरिंग वर्क शॉप पर बनवाने के लिए लेकर जाएंगे तो वह आपसे इसका 100 रुपए तो ले ही लेगा, लेकिन आप इसे एक कॉटन के कपड़े की सहायता से घर पर ही आसानी से ठीक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस तरह से आपको कॉटन के कपड़े को काट लेना है। आप इसके जगह पर कॉटन टेप का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों कॉटन का टेप सभी के पास नहीं होता है, तो आप इस तरह के कपड़े को भी ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, कॉटन के टेप को आपको इस तरह से लगा देना है और फिर उसके ऊपर में आपको बैरिंग को बिठा देना है। अगर आपका बैरिंग फिर भी लूज होता है तो आप कपड़े को डबल भी कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से आपको ठोक पीट कर लगाना है बैरिंग को, लूज बिल्कुल भी नहीं रखना है इस बैरिंग को यहाँ पर। दोस्तों, बेहतर यही होगा कि आप यहाँ पर कॉटन के कपड़े का ही यूज करें या फिर कॉटन टेप का ही यूज करें। अगर आप यहाँ पर बिजली टेप का यूज करते हैं तो वह आपके बैरिंग को तो टाइट कर देगा, लेकिन पंखा जब चलेगा तो कुछ देर बाद पंखा जब गर्म होगा तो वह टेप पिघलने लगेगा और वापस से आपका बैरिंग लूज हो जाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर बैरिंग जो है अच्छे से बैठ चुका है। अब हमें इसके बाकी के कपड़े को काट देना है। तो मैं ब्लेड की सहायता से बाकी के कपड़े को यहाँ से काट कर निकाल देता हूँ। दोस्तों, अगर आप मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको मेरा आज का यह छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए।
और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी कीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह का इलेक्ट्रिक से संबंधित वीडियो बनाता रहता हूं। देखिए दोस्तों, यह बैरिंग यहाँ पर अच्छे से बैठ गया है, बैरिंग यहाँ पर बिल्कुल भी लूज नहीं है। तो इस तरह से आप सीलिंग पंखा के बॉडी के बैरिंग घाट को घर पर ही आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का मेरा यह छोटा सा वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा।